नमस्कार दोस्तों, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point पे स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की क्लास में अपन पॉलिटिकल साइंस की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। राजस्थान यूनिवर्सिटी एग्जाम 2024 प्रमुख राजनीतिक व्यवस्थाएं, ये फर्स्ट पेपर है और बीए पार्ट सेकंड के जो स्टूडेंट है उनके लिए आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। चाहे आप नॉन कॉलेज के स्टूडेंट हो या फिर रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट हो, दोनों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है। आप यदि राजस्थान की अदर यूनिवर्सिटी से हो, चाहे शेखावाटी यूनिवर्सिटी या किसी भी यूनिवर्सिटी से संबंधित हो, और यदि आपका ये पेपर चलता है तो आज की वीडियो आपके लिए भी इम्पोर्टेंट होने वाली है। जैसा कि आपको पता है, ये जो पेपर होने वाला है उसमें आपको तीन घंटे मिलने वाले हैं। सौ अंकों का पेपर होगा जिसमें आपको छत्तीस अंक पास मार्किंग लाने हैं। पास के लिए छत्तीस अंक लाने हैं, यानी आपका जो पहले का जो सिलेबस था वो ही है, क्योंकि आपके सेमेस्टर तो लागू हुआ नहीं है। यहाँ पर कल टाइम टेबल आया था, यानी दूसरा टाइम टेबल जारी किया गया था लोकसभा चुनाव के कारण। तो जो रेगुलर स्टूडेंट है उनकी एग्जाम 6 अप्रैल से है और जो नॉन स्टूडेंट है, नॉन कॉलेज के जो स्टूडेंट है उनकी एग्जाम 28 मार्च से स्टार्ट। यानी ये जो पेपर मैं बता रहा हूँ प्रमुख राजनीतिक व्यवस्थाएं फर्स्ट पेपर आपका पॉलिटिकल साइंस का, वो इन तिथियों को होने वाला है। तो अपन धीरे धीरे पढ़ने का प्रयास करेंगे, ठीक है। पहला बड़ा क्वेश्चन, ब्रिटिश संविधान की विशेषताएं बताइए। इस पेपर में आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, जो विश्व के जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण देश हैं, जो विश्व स्तर पर अपना रुतबा रखते हैं, उनका संविधान आपको पढ़ना पड़ेगा। जैसे भारत का संविधान आपको पढ़ना पड़ेगा, ब्रिटेन का देख लो, अभी ब्रिटेन में ब्रिटेन के संविधान के अपन इसमें विशेषता देख रहे हैं। फिर अमेरिका, नेपाल, यानी जो इम्पोर्टेंट चीन का संविधान, पाकिस्तान का संविधान, तो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो देश हैं उनका संविधान इस बुक में आपको पढ़ना पड़ेगा। तो आज की वीडियो में अपन बात करेंगे ब्रिटेन के संविधान जो है उसकी विशेषता क्या है, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चंस आते रहते हैं, बड़े क्वेश्चन बीस अंकों का। तो यहाँ पर अपन सिर्फ विशेषता देखेंगे, ठीक है, बढ़िया तरीके से समझाने वाला हूँ। ब्रिटिश संविधान की विशेषता। ब्रिटिश संविधान विश्व का सबसे प्राचीन और अलिखित संविधान है। आज के अधिकांश संविधान बहुत कुछ ब्रिटिश संविधान के ही प्रक्षिप्त अंश हैं। ब्रिटिश संविधान की विशेषताओं का उल्लेख अग्र रूपों में किया जा सकता है। तो यहाँ पर तीन चीजें इंपॉर्टेंट आई है, ठीक है।
एक तो विश्व के जितने भी संविधान आप देख रहे हो उनमें सबसे प्राचीन संविधान यानी सबसे पहले संविधान ब्रिटेन में ही बना था, ठीक है, तो सबसे प्राचीन इसे माना जाता है। यहाँ पर एक शब्द और देख रहे हो, अलिखित संविधान, यानी ये कोई बुक में लिखा हुआ नहीं है। यानी जिस प्रकार भारत का संविधान कैसा है, लिखित संविधान है। लिखित संविधान का मतलब हमारे यहाँ पर प्रॉपर बुक में लिखा हुआ है। आप जब भी आपने देखा होगा संविधान, भारत का संविधान एक बुक में प्रॉपर लिखा हुआ है और बढ़िया तरीके से सजावट के द्वारा लिखा गया है। लेकिन ये जो ब्रिटेन का संविधान है अलिखित संविधान है, क्योंकि ये किसी बुक में लिखा हुआ नहीं है। अब आप के माइंड में चल रहा होगा फिर कैसे वहाँ की शासन व्यवस्थाएं चलती हैं, तो शासन व्यवस्थाएं परंपराओं के माध्यम से चलती हैं। उन्होंने परंपरा बना रखी है कि भाई राजा का ये कार्य होगा, राजा के पद से संबंधित ये कार्य होंगे, संसद इस प्रकार कार्य करेगी, तो लिख नहीं रखा है उन्होंने। जैसे अपन के मान लीजिए एक उदाहरण लेता हूँ, अपन के देश में त्योहार बनाते हैं, तो अपन के देश में परंपराओं के आधार पर ही तो है ना, परंपराएं हैं। उसी प्रकार उनका जो संविधान है उनमें परंपराएं हैं, लिखा नहीं गया है। और यहाँ पर एक चीज आपने और नोटिस की होगी कि जो विश्व के जितने भी देश हैं उन्होंने कहीं ना कहीं ब्रिटिश संविधान से काफी कुछ सीखा है और उन, उनके जो अनुच्छेद हैं, उनके जो भी है, उन चीजों को अपनाया है। जैसे भारत का जो संविधान है वो उसने ब्रिटेन के संविधान से काफी कुछ काफी कुछ लिया है। और एक चीज आपने सुनी होगी कि भारत का संविधान उधार का थैला है, यानी बाहर के जो विद्वान रहे विदेशी, उन्होंने बोला है ऐसा। क्यों बोला है? क्योंकि हमने जो विश्व के जो देश हैं उनके संविधान से काफ़ी कुछ लिया है, अमेरिका के संविधान से, ब्रिटेन के संविधान से काफ़ी कुछ लिया है। तो अंग्रेजों ने यहाँ पर राज भी किया था, तो उनसे भी काफ़ी कुछ अपने ग्रहण किया है। तो अपन पॉइंटों के माध्यम से देख लेते हैं। ये पॉइंट आपको विशेष रूप से याद करने हैं, बाकी चीज़ें आप याद नहीं रख पाओ तो ये पॉइंट तो इम्पोर्टेंट है, यही आपको अंक दिलाएंगे। तो पहला पॉइंट है विकसित संविधान। जो ब्रिटेन का संविधान है वो विकसित संविधान है। ब्रिटिश संविधान एक विकसित संविधान है। अमेरिका और भारत के संविधानों की तरह इसका निर्माण निश्चित व्यक्ति समूह या संविधान सभा द्वारा नहीं हुआ है। मैं जहां जहां पर टिक मार्क कर रहा हूं उसको वापस से समझाऊंगा, बल्कि यह क्रमिक विकास का परिणाम है। इसने अपना वर्तमान स्वरूप स्वरूप युगों के विकास के बाद प्राप्त किया है। यह समय और संयोग की संतान है। जिस प्रकार कीचड़ में एक सुंदर कमल खिलता है, उसी प्रकार निरंकुश राजतंत्र में से ब्रिटेन में एक प्रजातंत्र विकसित हुआ।
ब्रिटेन में नौवीं शताब्दी में राजतंत्र की स्थापना, सोलहवीं शताब्दी में संसद का विधिवत चलन प्रारंभ हुआ और सत्रहवीं शताब्दी में संसदीय प्रभुसत्ता स्थापित हुई। तत्पश्चात संपूर्ण शासन व्यवस्था का निरंतर लोकतंत्रीकरण होता गया। इस प्रकार ब्रिटिश संविधान को हम एक ऐसा विशाल भवन कह सकते हैं जिसके विभिन्न भाग अलग-अलग पीढ़ियों के प्रयत्नों का परिणाम है। अतः ब्रिटिश संविधान बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को डालते हुए, अपने स्वरूप में परिवर्तन करते हुए निरंतर प्रगतिशील रहा है। तो यहाँ पर देखो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ। आपने काफी बार सुना होगा कि जो भारत का संविधान है वो संविधान सभा द्वारा गठित आपने पढ़ा भी है। जैसे अमेरिका का वहां पर भी संविधान सभा द्वारा गठित है और लोगों ने उसका निर्माण किया है। भारत में आपने संविधान सभा का गठन हुआ और उसमें बहुत सारे लोग थे, यानी समूह था, उसके द्वारा संविधान का निर्माण किया गया भारतीय संविधान का। लेकिन ब्रिटेन का संविधान ऐसा है कि वहां पर न तो संविधान सभा का गठन किया गया और न ही निश्चित लोग थे, क्योंकि उन्होंने अपने संविधान को लिखा ही नहीं, इसीलिए वो अपने आप ही संयोग वंश है। या यहाँ पर आपने पढ़ा होगा ना, क्रमिक विकास, यानी लगातार अपना अपने आप ही विकास होता गया इस संविधान का। और यहाँ पर देखो समय और संयोग की संतान है, यानी अपने आप ही उपज गया। जैसे कीचड़ में है ना जो कमल का फूल अपने आप ही उग जाता है, उसी प्रकार ब्रिटेन के संविधान भी अपने आप ही निर्मित हो गया। पहले निरंकुश राजतंत्र था ब्रिटेन में, यानी राजा का शासन हुआ करता था, तानाशाही, जिस पर न तो कोई संविधान चलता था न और कुछ चलता था। लेकिन समय बदल गया और अब एक प्रजातंत्र की स्थापना हो गई वहां पर, यानी जनता का शासन हो गया, लोकतंत्र आ गया, पहले नहीं था। तो ये सारी सारी चीजें मैंने समझा दी है। लोकतंत्रीकरण हुआ है, यानी लोकतंत्र की स्थापना धीरे धीरे वहां पर हो गई है। ठीक है, तो ये चीजें मैंने बढ़िया तरीके से आपको समझा दी है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अलिखित संविधान ये मैंने बढ़िया तरीके से आपको समझा दिया है, यानी किसी भी बुक में इसके बारे में कुछ भी नहीं लिखा गया है। वर्तमान समय में विश्व में ब्रिटेन ही एक ऐसा देश है जिसका संविधान अलिखित है, यानी पूरे विश्व में आप देखोगे तो ये ब्रिटेन ही एकमात्र ऐसा देश है जिसका संविधान अलिखित है, किसी बुक में नहीं लिखा है। अंग्रेज लोग सिद्धांतवादी कम और व्यवहारवादी अधिक थे। जो व्यवहारवादी रहेगा वो उसने बुक में लिखा ही नहीं संविधान को, सिद्धांतवादी वे कम है। इसी कारण उनमें अपने संविधान को लिपिबद्ध करने के प्रति सदैव अनिच्छा रही, यानी उनकी इच्छा ही नहीं थी। इसी इसलिए बहुत से लोग ब्रिटिश संविधान को अलिखित ही मानते हैं। यह अलिखित इस अर्थ में भी है कि कभी भी यह संविधान सभा द्वारा नहीं, यानी ये लिखते तो तब ना जब संविधान सभा का गठन करते, फिर बुक में लिखा जाता, इस कारण, ठीक है। तो यहाँ पर एक विद्वान ने भी बोला, टॉकविल ने कहा, इंग्लैंड में इंग्लैंड में इंग्लैंड में संविधान जैसी कोई चीज है ही नहीं। क्यों बोला ऐसा? क्योंकि लिखा ही नहीं गया, तो इसने डायरेक्ट बोल दिया कि भाई संविधान जैसी चीज ब्रिटेन में कोई है ही नहीं। इसके बाद में एकात्मक संविधान, ब्रिटिश संविधान एकात्मक है, शासन की समस्त शक्तियां केंद्र सरकार, चिन्ह कर रहा हूं उसको समझाऊंगा, केंद्र सरकार में निहित है, सारे देश का शासन एक ही स्थान, देश की, की राजधानी से संचालित होता है। संपूर्ण देश के लिए एक ही कार्यपालिका, एक ही व्यवस्थापिका और एक ही न्यायपालिका है। यद्यपि प्रशासनिक सुविधा की दृष्टि से केंद्रीय सरकार के द्वारा स्थानीय इन स्थानीय इच्छाओं को पर्याप्त शक्ति भी प्राप्त है, लेकिन शासन व्यवस्था का एकात्मक होने का कारण इन स्थानीय प्रशासनिक इकाइयों को अपना अस्तित्व और शक्तियां संविधान से नहीं है, वरन केंद्र सरकार से प्राप्त हैं। स्वाभाविक रूप से उनका अस्तित्व उनकी इच्छा पर निर्भर करता है। देखो, आपने भारत में सुना होगा कि कुछ शक्तियां केंद्र सरकार के पास में है, कुछ शक्तियां राज्य सरकार के पास में है, ठीक है। केंद्र में भी व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका है और राज्य में भी व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका है। लेकिन ब्रिटेन में ऐसा नहीं है, एकात्मक शासन व्यवस्था है, यानी सारी शक्तियां केंद्र के हाथों में, केंद्र जो करेगा वहां पर राज्य नहीं है। डायरेक्ट केंद्र जो करेगा, उसकी जो कार्यपालिका है, उसकी जो व्यवस्थापिका है, एक ही व्यवस्थापिका है, एक ही न्यायपालिका है, एक ही कार्यपालिका है, वो जो भी करेगा वो पूरे देश में लागू होगा। लेकिन भारत में तो आप देखोगे तो ऐसा ही नहीं है ही नहीं, कुछ कानून केंद्र बनाता है तो कुछ कानून राज्य बनाता है, तो इसी कारण इसको एकात्मक संविधान बोल दिया गया। आगे बढ़ते हैं, विधि का शासन। विधि का मतलब क्या होता है? कानून, यानी ब्रिटेन में कानून ही सब कुछ है, विधि का शासन है। यह ब्रिटिश संविधान का मूलभूत सिद्धांत है। विधि के शासन का आशय यह है कि इंग्लैंड के शासन का संचालन किन्हीं विशेष व्यक्तियों द्वारा नहीं वरन विधि के द्वारा किया जाता है। यानी ब्रिटेन में आप देखोगे तो जो शासन चलाने वाले हैं वो व्यक्ति नहीं है। जिस प्रकार भारत में तो है ना जो प्रधानमंत्री और बहुत सारे मंत्रिमंडल है वो चलाते हैं शासन, लेकिन वहां पर क्या है कि ज्यादा इंपॉर्टेंट किस किस चीज को दी जाती है? विधि को दी जाती है, कानूनों को दी जाती है, जिस पर अंग्रेज बहुत अधिक गर्व करते, गर्व भी करते हैं कि यहाँ पर विधि का शासन है। डाइसी ने विधि के शासन को लक्ष्य करते हुए कहा कि विधि के शासन के अनुसार प्रत्येक सरकारी कर्मचारी, प्रधानमंत्री से लेकर एक सामान्य सिपाही और कर संग्रह करने वाले अधिकारी जो टैक्स इकट्ठा करते हैं ना, वो अपने अवैध कार्यों के लिए देश के कानून के प्रति उसी प्रकार से उत्तरदायी है जैसे कोई अन्य सामान्य नागरिक होता है। तो चाहे वहाँ का कर्मचारी हो, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे छोटा मोटा जो भी अधिकारी है, उसके लिए समान कानून व्यवस्था है और उसको फॉलो ही करना पड़ता है। ब्रिटिश संविधान में विधि का शासन नागरिकों की स्वतंत्रता का प्रतीक है, जिसे ब्रिटिश जनता ने शताब्दियों के संघर्ष के उपरांत प्राप्त किया। ये विधि का शासन उनकी एक लंबी देन है, बहुत वर्षों बाद में ये चीज़ें उनको मिली हैं। तो ये चीज़ें क्लियर हो रही हैं आपकी। और यहाँ पर आप देखोगे तो अगली विशेषता लचीला संविधान। देखो लचीला संविधान का मतलब ये है कि वहाँ की जो चीज़ें हैं ब्रिटेन की, वो तुरंत बदल जाती हैं। जैसे भारत का संविधान देखोगे तो यहाँ पर संशोधन बहुत मुश्किल से होता है। यदि संविधान के किसी भी चीज़ में अपन को है ना बदलाव करना है तो काफ़ी सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, तब जाकर संशोधन होता है। लेकिन वहाँ पर है ना जो तुरंत संशोधन कर सकते हैं, तुरंत परिवर्तन कर सकते हैं, इसीलिए उन वहाँ के संविधान को लचीला संविधान बोल दिया गया। और भारत का जो संविधान है न तो ज़्यादा लचीला है और न ही ज़्यादा कठोर है, ठीक है। संविधान में परिवर्तन न ही ज़्यादा सरल है और न ही ज़्यादा कठिन है। जैसे अमेरिका में आप देखोगे तो अमेरिका का जो संविधान है ना वो कठोर है, उसमें संशोधन बहुत मुश्किल से किया जा सकता है। तो ब्रिटेन का संविधान क्या है, लचीला है, अपन परिवर्तन जल्दी कर सकते हैं उसमें। ब्रिटिश संविधान विश्व का सबसे अधिक लचीला संविधान है, यानी पूरे विश्व में सबसे लचीला संविधान ब्रिटेन का ही है। इसमें संवैधानिक कानून और साधारण कानून में कोई अंतर नहीं किया गया है। संसद संवैधानिक कानून को उसी प्रक्रिया द्वारा निर्मित और संशोधित कर सकती है जिस तरह से साधारण कानून को। इस दृष्टि से ब्रिटिश संविधान अमेरिका जैसे कठोर संविधानों से भिन्न है, यानी अमेरिका सबसे कठोर संविधान है, उसमें संशोधन बहुत मुश्किल से किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर आसानी से आप कर सकते हो संशोधन। लचीला होने के कारण ब्रिटिश संविधान में यह विशेषता है कि अवसर आने पर परिस्थितियों के अनुकूल इसमें सुगमता और शीघ्रता से परिवर्तन हो सकता है। यहाँ पर बिल्कुल आप देख रहे हो, जैसे ही परिस्थिति आई तुरंत अपन बदलाव कर सकते हैं कि भाई ये कानून है, इसमें थोड़ा बदलाव किया जाए, तुरंत हो जाता है। लेकिन यहाँ पर भारत के संविधान में ऐसा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक बातें आपको क्लियर हो गई, लचीला का मतलब यही है। इसके बाद में सिद्धांत और व्यवहार में अंतर। देखो यहाँ पर ब्रिटेन में क्या है कि कुछ सिद्धांत बनाए गए और कुछ व्यवहार है, तो उनमें है ना काफी सारा अंतर है। सिद्धांत क्या बोलते हैं, रियलिटी में वो चीजें है नहीं। तो आग और आग और जिंक ने कहा कि सिद्धांत और व्यवहार में अंतर सभी संविधानों में पर्याप्त रूप से पाया जाता है।
परंतु जिस मात्रा में यह ब्रिटिश शासन व्यवस्था का ताना बाना बन गया है, वैसा अन्यत्र किसी शासन व्यवस्था में नहीं है। तो इसके कहने का सीधा सीधा अर्थ यह है कि हमने ये ये बोलना चाह रहा है कि विश्व के जो देश है उनके संविधान में सिद्धांत और व्यवहार में अंतर पाया जाता है, ये बात हम मान गए। लेकिन ब्रिटेन में आप देखोगे तो व्यवहार और सिद्धांत पे काफी अंतर पाया जाता है। इसका बोलने का मतलब ये है। ब्रिटिश संविधान की यह अद्भुत विशेषता है कि जैसा दिखाई देता है वैसा है नहीं, जैसा बाहर से सिद्धांतों में दिखाई देता है ना वैसा व्यवहार में है ही नहीं, और जैसा है वैसा दिखाई नहीं देता। तो ये लगभग लगभग वही बातें बोलना चाह रहा है, ठीक है। तो ये आप पढ़ लेना। Teligram group पर मैं इसकी पीडीएफ डाल दूंगा क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा तो मुझे थोड़ा तेज चलना पड़ेगा, ठीक है। टेलीग्राम धैर्य study point है, वहां पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। संसद की सर्वोच्चता, ब्रिटेन के संविधान में संसद को ही सबसे ऊपर रखा गया है। वहां पर सम्राट भी है लेकिन सम्राट का पद ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, संसद को सबसे ऊपर रखा गया है। ब्रिटिश संसद संवैधानिक व्यवस्था की केंद्र है। संसद की विधि निर्माण करने की शक्ति असीम है, यानी सारी शक्तियां, कोई कानून बनाना है तो सारी शक्तियां संसद को दे रखी हैं। जो वहां का सम्राट है, सम्राट का पद चलता है वहां पर, तो उसको कोई शक्तियां ही नहीं है, सारा काम है संसद करेगी, सारी पावर जो है वो संसद के पास में है। इसीलिए तो यहाँ पर बोल दिया सर्वोच्चता, संसद की सर्वोच्चता। उसकी विधायी क्षमता पर कोई संवैधानिक सीमाएं नहीं है, उसके कानून निर्माण करने की जो सीमाएं हैं उस पर कोई सीमाएं नहीं लगा रखी वहां पर। संसद जो भी कानून बना देती है वह अंतिम है, यानी संसद ने जो भी कानून बना दिया ना वो अंतिम है, उसमें कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। लेकिन अपन के भारत में देखोगे तो संसद ने मान लीजिए कोई कानून बना दिया ना तो उसको न्यायालय में चुनौती आप दे सकते हो। जनता यदि उस कानून को, जैसे किसान आंदोलन था तो सरकार ने कानून बनाया, किसानों को अच्छा नहीं लगा, आंदोलन हुआ, न्यायालय में वो मामला गया और उसको बदलना पड़ा। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, संसद ने एक बार कानून बना दिया तो वो अंतिम है, उसे सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। देखो यहाँ पर आप न्यायालय में नहीं जा सकते, लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। ब्रिटिश संसद की इस असीम शक्ति को लक्ष्य करते हुए डी लोम्बे ने लिखा, संसद स्त्री और सॉरी संसद स्त्री को पुरुष और पुरुष को स्त्री बनाने के अतिरिक्त अन्य सब कुछ कर सकती है। तो ये कितनी बड़ी बात बोल दी इन्होंने कि जो वहां की संसद है ना वो स्त्री को पुरुष नहीं बना सकती और पुरुष को स्त्री नहीं बना सकती, वो तो स्वाभाविक है, बाकी सारे काम वो संसद कर सकती है। तो खतरनाक बात बोली है इन्होंने। अब यहाँ पर दो विशेषताएं और पढ़ लेते हैं, ये काफी कुछ आपका हो जाएगा। मिश्रित संविधान, ब्रिटिश संविधान वस्तुतः एक मिश्रित संविधान है। इसमें राजतंत्र, कुलीन तंत्र और प्रजातंत्र के तत्व निहित है। यानी इसमें राजतंत्र के भी गुण है, कुलीन तंत्र के भी गुण है और प्रजातंत्र के, जिसे लोकतंत्र बोलते हैं ना, सबके गुण इसमें मौजूद है। क्योंकि आपको पता है पहले ब्रिटेन में राजतंत्र रहा था, राजा का शासन होता था, फिर धीरे धीरे वहाँ पर प्रजातंत्र आ गया। तो वहाँ पर है ना जो मिला जुला रूप है, लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। आपको पता है लोकतंत्र, यहाँ पर राजा का शासन थोड़ी चलता है भारत में, यहाँ पर तो लोकतंत्र चलता है। राजतंत्र के प्रतीक के रूप में ब्रिटेन का सम्राट है, जिसके द्वारा उत्तराधिकारी के, देखो यहाँ पर आपने देखा कि ब्रिटेन में सम्राट भी है और सम्राट तो उसी में तो राजतंत्र में होता है, जिसके द्वारा उत्तराधिकारी के आधार पर अपना पद प्राप्त किया जाता है। पद बना रखा है बस, और उसके पास में ज्यादा शक्तियां होती नहीं है। लॉर्ड सभा कुलीन तंत्रीय संस्था है, एक लॉर्ड सभा है वहां पर जिसमें कुलीन लोग बैठते हैं, ठीक है, जिसके अधिकांश सदस्य कुलीन वर्ग में आते हैं। वहां पर कुलीन वर्ग रहा है और उसके सदस्य इस संस्था में बैठते हैं। लोक सदन लोकतंत्रीय संस्थाओं का प्रतीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि देखो कुलीन तंत्र के भी लक्षण पाए जा रहे हैं, यहाँ पर लोकतंत्र के भी लक्षण पाए जा रहे हैं और राजतंत्र के भी लक्षण पाए जा रहे हैं। तो अपन बोल सकते हैं कि मिश्रित संविधान है, लेकिन भारत में आप देखोगे तो सिर्फ लोकतंत्र है और उसी के लक्षण पाए जा रहे हैं। न तो यहाँ पर कुलीन तंत्र का प्रभाव है और न ही यहाँ पर आप देखोगे कि राजा का शासन है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गई। संसदीय शासन प्रणाली, ब्रिटेन में संसदीय शासन प्रणाली है, ऊपर अपन ने बात की थी कि संसदीय सब कुछ है। सीमित राजतंत्र, यहाँ पर राजतंत्र भी है, तो इन सबको आप पढ़ लोगे, ठीक है। द्विदलीय पद्धति, ये यदि पॉइंट भी आप लिख कर आते हो, लगभग लगभग बहुत सारे पॉइंट मैंने करा दिए हैं। यदि आप इन पॉइंटों के माध्यम से मैंने जो अदर चीजें समझाई हैं, क्योंकि मैंने तुलना करके समझाई है, भारत का जो संविधान है और ब्रिटेन का जो संविधान है उसको तुलना करके समझाया है ताकि आपको बढ़िया तरीके से क्लियर हो। तो ये सारे के सारे पॉइंट यदि आप लिख कर आते हो तो अच्छे अंक आने वाले हैं। आशा करता हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, ताकि मैं आगे भी वीडियो बना सकूँ। यदि आप शेयर नहीं करोगे तो फिर मैं क्यों बनाऊंगा, क्योंकि जि-, जिस चीज़ की डिमांड ही नहीं होगी फिर मैं उस पर वीडियो क्यों बनाऊँ, मैं अपनी मेहनत खर्च क्यों करूँ। तो शेयर करो दोस्तों में। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.